असलाम अलेकम स्टूरेंट्स एपेक सूपफ कॉलेज़ डेसका कैम्पस प्री फर्स्ट रियर ऑनलेन क्लैसिस में केमिस्ट्री का हम चेप्टर नुबर वन बेसिक कॉंसेट्ट डिसकस कर रहे हैं पढ़ रहे हैं और आज का जो लेक्चर है वो लेक्चर नुबर नाइन है औ आज का जो टॉपिक है वो है कोनिसेट अफ मॉल बेपोरेस्ट रॉज जो मौल है वो कैमिस्ट्री इक टर्ममनालोजी है है चैमिस्ट्री स्ट के एक टर्म है और यह हम लोग condition के लिए दरसल एंटम जो है वंग स्टर्वील अश्रार प्रि sollam और मैस बहुत कम है, mostly आम देखते हैं, प्रीवियस जो इस चप्टर का हम लेक्शर नमर वान और टू पढ़ के आ रहे हैं, उसमें AMU Atomic Mass Unit में mostly Atomic Mass इसको रिप्रेजेंट किया जाता है, जैसे के Oxygen का 16, जो है AMU Atomic Mass है, Hydrogen का 1 Atomic Mass है, AMU Unit के अंदर आप मैस को लिखते हैं, स्माल साइज आटम के इतना ज्यादा है, मैस इसका 10 क्रेज़ पर माइनस 27 तो 10 क्रेज़ पर माइनस 25 किलो ग्राम तक रेंज के अंदर आ रहा होता है, और फिर इसके बारे में स्माल साइज होनी के वेज़े से आप कहते हैं, जी एक 1 फुल स्टॉप के अंदर 2 मिलियन जो ह स्माल साइज होनी के वेज़े से और मैस बहुत जादा स्माल होनी के वेज़े से, हुमन स्केल के अंदर हम लोग एक ऐसी टम बनाएंगे जिसके अंदर आटम के मैस को, आटम के साइज को आप हुमन स्केल पर मैयर किया जा सके, हुमन स्केल कौन से हैं, यानि ग्राम है, किल एहम रोल है तो इसका डिसकस करते हैं हम लोग definition वेरा first of all gram atoms क्या है gram molecules क्या है और gram formulas क्या है किसी भी atom के atomic mass को atom के atomic mass को grams में express कर दिया जाए तो वो कहलाएगा 1 gram atom या उसको 1 gram mole कह सकता है इसी तरह किसी भी molecule के molecular mass को grams में express किया जाए तो उसको कहेंगे 1 gram molecule या 1 gram mole जैसे कि 1 gram molecule of water is equal to 18 gram तो क्योंकि water का molecular mass 18 है और उसको अगर आप grams के अंदर ले लें उतने gram water ले लें तो वो कहलाएगा 1 gram molecule of water या इसको 1 gram mole दोल देंगे of water इसी तरह formula mass किसी भी आईनिक compound के formula mass को grams में express कर लिया जाए तो वो 1 gram formula unit कहलाएगा या 1 gram mole कहलाएगा लहादा जैसे कि अगर हमारे पास 58.5 gram NaCl हो तो हम उसे कहेंगे we have 1 gram mole या 1 gram formula of NaCl clear हो की बात तो यह gram atom, gram molecule और gram formula अब उस sense में आप किसी भी जो है atom molecule या formula unit के जो number of gram atoms है इस formula से find कर सकते हैं, mass of element in gram over atomic mass of element क्योंकि numerical हमने solve करने हैं इस concept के तहर इसलिए यह formula बहुत अहम है इस तरह अगर कोई molecule है तो number of gram molecules find किया जा सकते हैं mass of molecule in gram and molar mass of molecule divided इस तरह number of gram formula unit वो find करना होगा तो उसका formula है mass of any compound in gram over formula mass of any compound तो ये तीन terms आपके सामने explain की ही है atom और molecule और formula unit तो इन तीनों को collectively आप substance भी कह सकते हैं या इनको आप chemical species भी कह सकते हैं ठीक है जी तो इसके तहर जो है वो आप mole को express करते हैं तो किसी भी atom के atomic mass को किसी भी molecule के molecular mass को किसी भी formula unit के formula mass को ग्राम में ले लिए जाए तो वो कहलाएगा gram formula इसके बाद जी यहां पर आपने भी थोड़ी दिर में देखा कि भी different जो है वो हर जो element है उसका mass तो different है masses of one mole of different elements are difference in the mass of individual atom are drastically different so the molar mass of an element of compound is the mass in gram in one mole of that substance so the property expressed in units of gram per mole तो यह आप gram molecules gram atom यह gram molecule का unit है वो gram per mole जो है वो represent कि यहां पर इस diagram के अंदर आप देख सकते हैं कि zinc है इसके atomic mass जो है उसके मताबिक उसको gram express कर लिया गया तो यह एक mole आपके पास zinc है यह इसको one gram atom कह सकते हैं इस तरह 12 gram carbon ली जा रही है और यह एक mole के बराबर है अब इसी तरह 24 gram of magnesium है इनके atomic masses को gram में ले लिया क्या है तो यह हमारे पास यह तमाम चीजें एक mole के अंदर हैं जो chemistry का है कि अटरटार ठीक है जी उसके बाद जी comprehensive definition की तरफ आते हैं और उसको formula जिससे हमने numerical solve करने हैं तो जी definition है atomic mass molecular mass formula mass और ionic mass of a substance expressed in gram is card one mole तो यह previous जितनी detail के साथ हमने पड़ा उसको एक ही definition के अंदर हम लोगों ने explain कर दिया है कि atomic mass atom का होता है molecular mass molecule का formula mass formula unit का ionic mass ionic species का उनके masses को gram में ले लिया जाए जो के human scale है normally आप chemistry में AMU unit यूज़ कर रहे होता है तो लहाजा human scale के अंदर grams में ले लिया जाए उनके masses को तो वो one mole के बराबर होगा जैसे कि यहाँ पर example है अगर हम 13 ग्राम यह glass के अंदर water ले लेंगे तो easily आप physical balance से measure करके water ले सकते हैं 18 ग्राम तो वो हमारे पास actually क्या है एक mole water के लाएगा chemistry की sense में ठीको की बात अब number of mole find करने का formula है mass of substance over molar mass atomic mass molecular mass formula mass ionic mass उनको collectively क्या कह देते हैं आप molar mass से represent कर देते हैं next जी हम लोग इस formula के related जो है वो numerical solve करेंगे और यहीं एहम है यह topic का सारा full असा जो है कि formula आना चाहिए definition आनी चाहिए mole की और इसके related जो numericals है वो solve करने क्योंकि इस chapter में numerical short question में और long question में आ सकते हैं इसलिए हमने उस पर ज्यादा importance देनी है प्रैक्टिस करनी है उसकी हमारी example है book के अंदर textbook में कि calculate the gram atoms यह moles in 0.1 gram of sodium तो इसमें gram atoms का जो है वो आप जो है वो formula लगाएं कि number of gram atoms यह number of moles मेराबर मैस of element in gram over molar mass तो given mass sodium का दिया गया गया 0.1 gram और molar mass यह इसका atomic mass product table में होता है 23 gram तो इसको divide करेंगे तो answer आगे 0.0043 mole यह इसको यह represent कर सकते है scientific notations के अंदर तो यह answer आगे मारा इसका बी पार्ट जो है इसी question का वह हमारे पास दियावे silicon 0.1 kg kilogram है तो क्योंकि gram के अंदर आप लोग जो है calculation कर रहे हैं तो उस sense में आप पहले kilogram को gram में convert कर लें तो 1000 से multiply करते हैं तो 100 gram जो है इसका जो है वो answer आगया और molar mass silicon का होता है 28.086 तो number of gram atoms का यह formula उसी तरह लगाएंगे given mass over molar mass तो answer आगए 3.56 तो यह ही answer इसका आगया तो यह short question में यह दोनों आ सकते है separately है और B part जो है इसका next इसी formula से related जो है जो हम पढ़ रहे है example number 7 भी है यह past paper में आ भी चुकी है calculate the mass of 10 increase per minus 3 moles of magnesium sulfate अब इसमें जो है सबसे पहले आपको magnesium sulfate का molar mass find कर लेना क्योंके magnesium sulfate का formula दे दिया गया है magnesium sulfur और oxygen तो इसमें 24 और sulfur का आप लगाएंगे 92 96 जो है वो add करके तो 120 जो है इसका जो है तो इसमें फिर आप मोल्स आल्रेडी पहली दे जीएं लेहादा इसमें आपको find करना है mass mass of any subscription और formula mass अब इसमें आप मोल्स पहले लगा दी 20 minus 3 mass आपको find करना है molar mass 120 और उसके आपके बाद जो है formula पुर्ट तो मैस मोल्स लगा जी 10-3 और फिर mass के साथ multiply हो जाए है दूसरी तरफ जाके तो आगया 120 जाए 10-3 यहां भी इसको 0.12 gram जो है वो आंसर इसका आदा तो बोड़ा एहम है question next practice के लिए कुछ question मैंने लिखे हैं इसके आपने हर students जो है इसकी कोशिश करे practice करने की हमारे पास यहां पर है जाए जी calculate the number of moles of moles present in 0.4 gram of sodium hydroxide और दूसरे में mass in gram in 2.74 moles of potash जो है पर-magnate KMNO4 और फिर इसना calculate the mass in gram in 5.136 moles of silver chromate silver carbonate अब यह जो दोनों questions है यह हमारी जो book है textbook उसकी exercise का question number 10 है जो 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 आपने वहां से attempt करने और इसकी practice के लिए एक question मैंने यहां पे number of moles पहली question में दे दिये गए हैं और फिर formula वहीं लगाएंगे number of moles बराबर है mass over molar mass mass of KMNO find करना है molar mass 158 और यह number of moles लगा लिए तो mass of KMNO4 find करने के लिए 158 इस तरफे जाकर multiply हो जाए तो जब multiply हो गया तो answer हमारे पास आ गया 438.92 तो यह example के तो पर मैंने यह practice numerical किया है बाकी के दो questions आप लोग हर student जो इसको solve करें क्योंकि एहम है numerical point of view से यह chapter chapter number one तो आज का lecture ही ही पे खत्म हुआ बहुत शुक्री है